कच्चे आमों का मौसम आ चुका है तो इन कच्चे आमों से क्यों ना एक खटी मीठी चटनी बनाई जाए ये खटी मीठी चटनी आप जो है प्रीज में लगबख साथ से दस दिन दग स्टोर करके आसानी से रख सकते हैं अगर अच्छा लगे तो जरूर बनाना और कैसा बना है ये जरूर बताना सबसे पहले कच्चे आमों को छील लेना है मैंने या तीन से चार कच्चे आम लिये हैं लगबख एक केजी आम लिया है मैंने उसके बाद इस तरह से इसे पतला पतला काट लेना है अब लगबग वन टी स्पून ओयल लेना है इसमें थोड़ा से मेथी के दाने और थोड़ा सा कलॉंजी एड़ करना है इसको लगबग एक मिनिट तक घुनने के बाद आम एक छोटा चमज नमक और लगबग धाई सो से तीन सो ग्राम हम इसमें गुड़ एड़ करेंगे और साथी साथ लगबग आधा कप इसमें पानी एड़ करके इसे ढखकर बिल्कुल लो फ्लेम में पकने देंगे आप चाहें तो गुड़ के जगा चीनी भी यूज कर सकते हैं अब मुरबबा को इस तरह से चोटा चोटा काट लेना है अगर आपके उस मुरबबा ना हो तो आप इसमें इस यूज कर सकते हैं अब देखिए गुड़ अच्छी तरह से मेल्ट हो चुका है अब हम इसमें मुरबबा और थोड़ा सा कटा हुआ काजू एड़ कर देंगे और इसमें लगबग एक छोटा चम्मच कस्मीरी लाल मिर्च पॉड़र भी एड़ करेंगे गुड़ अच्छी तरह से मेल्ट हो चुका है अब हम लोग ग्यास के फ्लेम को बढ़ा देंगे और इसे हाई फ्लेम में पका लेंगे जब तक हमारी चटनी जो है गाड़ी न हो जाए ठीक न हो जाए तो तैयार हो चुकी है आम की खटी मीठी चटपटी चटनी सबसे अच्छी बात है कि हम इसे बनाके लगबक सास से दस दिन तक फ्रीज में स्टोर करके रख सकते हैं अगर आप लोगों को मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक यू पर वाचिंग मैं वीडियो स्टे त्यून